चलिए दोस्तों बात करते हैं आज ssc gd का जो भी फॉर्म लगाना है उससे पहले हमें न्यू कैंडिडेट होते हैं उनका रजिस्ट्रेशन करना होता है। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, उसमें क्या क्या फिल करना है, क्या चीज़ नहीं करनी है हमें, वो चीज़ हम आपको पूरा प्रोसेस बताएंगे कि आप कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। इजीली से ज़्यादा कुछ टाइम नहीं है, थोड़े से वक्त के अंदर आप अपना एक न्यू क्रिएट अकाउंट कर सकते हो या आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। चलिए इस वीडियो में बने रहिए, हम आपको पूरी डिटेल देंगे कि आप रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हो। सबसे पहले बात करते हैं आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। उसके लिए आपको येस पे क्लिक करना होगा और आधार कार्ड का ऑप्शन खुल जाएगा आपके लिए। आप आधार कार्ड से रजिस्ट्रेशन कर लेना। जैसे कि आपको दिख रहा है कि जैसे कि आधार कार्ड के जो भी डिजिट होते हैं बारह डिजिट, वो हम यहाँ पे टैप कर देंगे। तो आप आधार कार्ड से रजिस्ट्रेशन करना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान और बेनिफिट रहेगा। तो चलिए ये हमने आधार कार्ड नंबर यहाँ पे कम्प्लीटली आपको पता है, तो ये हमने फिल कर चुके हैं। तो वेरीफाई और रीवेरीफाई दो बार हमें करना पड़ता है। आधार कार्ड के नंबर हमें एक बार डालने से कुछ नहीं होगा, हमें हर डिटेल को दो बार फिल करना होगा, जैसे नाम, नेम, नंबर, सब कुछ वेरीफाई करना होगा। तो हमने ये दोबारा भी है, हमारा काम कंप्लीट हो चुका है और हमने इसे ये यहाँ पर कैंडिडेट का नाम लिखते हैं सबसे पहले। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और हमारा कैंडिडेट का जैसे कि ये देखिए आप नाम लिख चुके हैं हमारे कैंडिडेट का। तो अब कैंडिडेट का नाम लिखने के बाद में हम रीवेरीफाई नाम लिखेंगे। चलिए तो फिर से हम रीवेरीफाई नाम लिख देते हैं कैंडिडेट का। तो हमने फिर से रीवेरीफाई नाम लिख दिया। ये आपको दो बार नाम लिखना है अब जिसका भी रजिस्ट्रेशन करना। नाम होने के बाद में अपने पिताजी का नाम, तो नीचे यहाँ पे अपने फादर्स का नेम लिखना है। तो चलिए मैं यहाँ पे नेम टैप कर देता हूँ। तो ये फादर्स का नेम हो चुका और हम फिर से हम यहाँ पे रीवेरीफाई पे नाम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे वही नाम हम फिर से लिख देंगे, तो हमारा ये नाम रीवेरीफाई हो जाएगा। फादर्स नेम कंप्लीट होने के बाद में हम यहाँ नीचे लिखेंगे मदर्स नेम, यानी कि अपनी माताजी का नाम जो भी है वो आप जैसे है दसवीं की मार्कशीट में उस अनुसार लिख देना। लिखने के बाद हम वापस से करेंगे रीवेरीफाई। रीवेरीफाई नाम पे करेंगे तो एज it is spelling लिखनी है हमें, स्पेलिंग में कोई भी मिस्टेक या चेंज नहीं करना है तो गलती नहीं होगी। ये बाकी डिटेल होने के बाद में हमें यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालनी है, यानी कि कैंडिडेट की डेट ऑफ बर्थ क्या है। तो चलिए मैं यहाँ से डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ। तो ये है हमारे कैंडिडेट की जो भी है वो आपके सामने है, जो कि है डेट ऑफ बर्थ है। चलिए हमें फिर से रीवेरीफाई करना पड़ेगा, यानी कि जो भी हम लिखते हैं उसे दोबारा हमें दोहराना पड़ेगा कि सही है या गलत है, मिसमैच होगा वो आपका मैच कराने के लिए फिर से आपको ऑप्शन दिया जाता है रीवेरिफिकेशन। चलिए तो अब हमें एजुकेशन बोर्ड सर्च करना है, यानी कि हमने किस एजुकेशन से किस बोर्ड से किया है। जैसे कि मैं राजस्थान से हूँ तो मैं राजस्थान से ही करूँगा ना, तो राजस्थान या कौन सा उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, आपने कहाँ से किया है वो आपको सिलेक्ट करना है। तो चलिए हमने सेलेक्ट कर चुके हैं, ये हमारा राजस्थान बोर्ड है। तो चलिए हमने राजस्थान बोर्ड सेलेक्ट यहाँ से कर लिया है और दोबारा रीवेरिफिकेशन के अंदर भी फिर से राजस्थान बोर्ड सेलेक्ट कर लेते हैं। आपको नीचे डालना है रोल नंबर, जो टेंथ क्लास की मार्कशीट में दिए गए रोल नंबर है वो रोल नंबर आपको यहाँ पे फिल करना है। ये रोल नंबर जैसे कि हमने फिल कर दिया, फिल करने के बाद में फिर से हमें रीवेरीफाई रोल नंबर फिल करने। तो जैसे कि आप देख रहे हो हमने रीवेरीफाई रोल नंबर भी हमने यहाँ पे कम्प्लीटली फिल कर दिया। इसके बाद में हमें करना है यहाँ पे पासिंग कौन सी ईयर में की थी, तो चलिए मैं यहाँ भर देता हूँ दो हज़ार अठारह।
और यहाँ कौन से साल में की थी, यहाँ फिर से 2018। कैंडिडेट का जेंडर क्या है, जेंडर सबमिट करने के बाद में हमें उसकी क्वालिफिकेशन क्या है, टेंथ ट्वेल्थ क्या क्या है, वो हमें सब कुछ सबमिट कर देना। अब आगे हमें काम करना है, जो काम है वो अब डालेंगे हम लोग यहाँ पे मोबाइल नंबर। तो हमें जो एक्टिवेट हमारे पास जो मोबाइल नंबर रहेगा वही मोबाइल नंबर हमें यहाँ डालना है, ताकि जिस पे ओटीपी आ सके, यानी कि हमें वेरिफिकेशन कोड चाहिए, जो कि इसमें तुरंत वेरिफिकेशन कोड आएंगे। तो हमने मोबाइल नंबर लिख दिए हैं।
हम फिर से चलिए वही मोबाइल नंबर को री एंटर कर देते हैं ताकि वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाए, नहीं तो वेरिफिकेशन दोबारा आपसे मांग लेगा। तो हमारा कंप्लीट हो चुका है रीवेरिफिकेशन। मोबाइल नंबर कंप्लीट होने के बाद में हमें जीमेल आईडी डालनी होगी, एक जीमेल आईडी जो कि एक्टिवेट रहती है, जिस पे कोई भी एसएमएस या कोई भी साइट के थ्रू जो भी ओटीपी या मैसेज भेजा जाएगा उसको आप एक्सेस कर पाओ, वो वाली जीमेल आपको एंटर करनी है, जो कर चुके हैं हम लोग एंटर। वापस री वेरिफिकेशन के लिए हमने फिर से वही जीमेल डाल दिया और नीचे यहाँ पे हमारा स्टेट सेलेक्ट करना है। तो चलिए मैंने स्टेट सेलेक्ट कर लिया है, नीचे नीचे है राजस्थान, कर चुका हूँ।
हमने पहला पेज जो कि नेक्स्ट सेव पे क्लिक कर दिया है, तो जो भी डाटा होगा वो हम यहाँ से सेव करेंगे और हम आगे बढ़ेंगे। अगर नेक्स्ट स्टेप में हम आगे का काम करेंगे।
चलिए ये काम होने के बाद में नेक्स्ट पेज पे हम काम करेंगे, जो है हमारी कैटेगरी। कैटेगरी हम चूज़ करेंगे ओबीसी, ओबीसी फिर से री करेंगे। उसके बाद हमें सेलेक्ट करना है नेशनलिटी, हम इंडिया से हैं या कहीं बाहर से आए हुए हैं, तो हम लोग इंडिया से हैं परमानेंटली। उसके बाद हम आइडेंटिटी मार्क लिखेंगे। तो चलिए हमारा आइडेंटिटी मार्क लिख देते हैं। विजुअलिटी यानी कि हमारा मूल फेस हो गया ना, हमारी पहचान हो गई, हमारा फेस हो गया। उसके बाद उसके बाद जैसे ही हम वो कंप्लीट हो जाएगा, वो कंप्लीट होने के बाद में जैसे ही हम नीचे देखेंगे उसके अंदर लिखा होगा हमारा जो भी है वो एड्रेस। हमारा एड्रेस हमें फिल करना होगा। हमारा एड्रेस जल्दी से हम फिल कर देते हैं। हमारा ये है एड्रेस जो कि आपको फिल हो रहा है, जो भी है हाइड है, लेकिन एड्रेस है जो कि फिल हो चुका है। कम्प्लीटली एड्रेस आपका फिल हो चुका होगा। एड्रेस कम्प्लीटली फिल होने के बाद में आपको देखना है नीचे दिया गया आपका स्टेट, आपका क्या स्टेट है क्या नहीं है, वो स्टेट आप चूज़ कर सकते हो। स्टेट चूज़ करने में स्टेट के अंदर डिस्ट्रिक्ट यानी कि तहसील यानी कि ज़िला होता है, आपका कौन सा ज़िला है वो ज़िला आपको सेलेक्ट कर लेना है। ज़िला सेलेक्ट करने के बाद में आपको नीचे दिया गया पिन कोड, आपको वही पिन कोड डालना है। आपका क्या पिन कोड है, हर जगह का अलग अलग पिन कोड होता है, तो आप वही पिन कोड डाल देना। चलिए हम जैसे ही दूसरे पेज को हम सेव नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, जैसे कि नेक्स्ट मतलब सेव कर देंगे तो हमारा सक्सेसफुली होगा, जो कि ओटीपी के लिए तैयार हो जाएगा। हमें एक ओटीपी भेजेगा और हम जैसे ही हम फाइनल सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारा फाइनल सबमिट हो जाएगा। और फाइनल सबमिट होने के बाद में हमें एक जनरेट ओटीपी मिलेगा। वो ओटीपी डालने के बाद में हमारा रजिस्ट्रेशन का काम है जो कि कंप्लीट हो जाएगा और हमारा वेरिफिकेशन भी टोटल कंप्लीट हो चुका हो।
यहाँ पे ओटीपी डालेंगे। जैसे ही ओटीपी डालेंगे, ओटीपी डालने के बाद में हमें कोड डालने होंगे, जो कि यहाँ रेफरेंस नंबर या जो भी कोड आते हैं वो कोड डालने हैं। कोड डालने के बाद में हमें फिर से ओटीपी मोबाइल वाले थे, इसलिए हमें मोबाइल नंबर की जगह पे ओटीपी डालना होगा। मोबाइल नंबर के ओटीपी डालने के बाद में हमें दूसरा काम करना होगा, जो है मेन सबमिट करना। जैसे सबमिट कर देंगे, सबमिट करने के बाद में हमारा एक न्यू पेज खुलेगा। जैसे ही पेज पे I agree यानी ओके क्लिक करेंगे सक्सेस आईडी को, तो फिर से हमारा वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा और हमारा अकाउंट।